हेलो, नमस्कार। मेरा नाम है अभिषेक और आप देख रहे हैं तक्षशिला विधि टॉक्स। आज हमारे साथ हमारे बहुत अच्छे मित्र, मैं इनको कहूँगा, is very good friend of mine plus very erudite journalist, scholar Fakhar भाई, फ़खर यूसुफज़ई साहब पाकिस्तान से हमारे साथ हैं। मैंने इनसे बहुत कुछ इनसे बातों के दौरान सीखा है और उम्मीद करते हैं कि आज हमारे दर्शक भी इनसे बहुत कुछ सीखेंगे।
Thank you.
सो फ़खर भाई, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे शो में। You are welcome,
Thank you very much and good evening, नमस्ते एंड पखैर रागली टू ऑल ऑफ you और आपके जो व्यूअर्स हमें जहाँ जहाँ पे भी देख रहे हैं तो सबको welcome करते हैं शो के अंदर।
अच्छा,
बहुत शुक्रिया।
एक ये क्वेश्चन आता है कि ये जो आप फ़खर के बाद बोलते हैं वो अगले ही वो क्या है, ये लोग जानना चाहते हैं, समझना चाहते हैं।
पखैर पखैर का मतलब है जिस तरह हम कहते हैं ना आप लोग या हम लोग कहते हैं नमस्ते या हम कहते हैं welcome, तो सेम लाइक दैट हम कहते हैं पखैर रागले, यानी खैर से आ जाएं आप।
अच्छा, अच्छा, अच्छा।
ये इसका पश्तो में हम लोग बहरहाल मैं जब टीवी पे शो किया करता था तो उस वक्त भी, और जब मैं न्यूज़ पढ़ा करता था तो उस वक्त भी, तो ये उस वक्त से है और मतलब ये पश्तो का वर्ड है, सिंपली सिंपल एज that.
अच्छा, अच्छा। ओहो! तो हमें नहीं पता था, हमें लगता था आप बोलते हैं हमारा नाम है फ़खर और समथिंग। सो पखैर अ, क्या वर्ड है पखैर?
<laughs> नो नो वो असल में फे और पे है ना, वो उर्दू जिन लोगों को समझ आती है तो उसमें मतलब एफ और पी जिस तरह है, सेम लाइक that.
अच्छा। तो एक बार फिर से रिपीट कर दें इस वर्ड को please, if you don't mind.
पखैर रागले, रागले का मतलब है आना, पखैर है यानी खैरियत से, जिस तरह हम उर्दू या हिंदी में कहते हैं कि खैर से आए या खैर से जाएं, तो सेम लाइक that, मतलब it's a simple word. रागले का मतलब है आना, यानी जो आपकी तरफ आ रहे हैं तो आप उसको पखैर कहते हैं कि आप खैरियत से आ गए।
ओहो!
जिस तरह हम नॉर्मली पूछते हैं, आप लोगों के यहाँ भी ये वर्ड बहुत मेरे ख्याल कॉमन है और पाकिस्तान, शायद बांग्लादेश वगैरह Asia में, Afghanistan में बहुत कॉमन है, हम लोग ये कहते हैं, और हमारे पश्तूनों में तो खैर बहुत है, बलूचिस्तान, केपी, बलूचिस्तान, अफगानिस्तान में बहुत कॉमन है ये वो।
हाँ, हम लोग एक ही लोग हैं फ़खर भाई, we are one people. जी जी जी, और हमारे हिसाब से देखिएगा तो फ़खर भाई हमारे लिए तो आप भी हमारे ही फैमिली का एक हिस्सा है। खैर पखैर पखैर रागले, it's a good word, I हमें नहीं पता था, but thank you so much for for making me learn this word.
Thank you. <laughs>
So Fakhar भाई, आपका बहुत बहुत पखैर रागले ऑन our show, और uh, बात शुरू करते हैं।
Sure, thank you.
तो आप एक बात बताइए कि ये जो अफगानिस्तान और हिंद और पाकिस्तान का ये जो रिलेशनशिप है, ये हमेशा ट्रबल्ड क्यों रहा? ये इसमें शुरू से पाकिस्तान के बनने से और आज तक वो चीज क्यों नहीं आ पाई जो कि पाकिस्तानी अजम्पशन था कि चूंकि हम एक ही लोग हैं कॉम वाइज तो we will have a better relation.
बिल्कुल, बिल्कुल।
इसको समझाएं जरा हमारे दर्शकों को।
देखिए, दो फेजेस ऐसे आए थे एक तो पाकिस्तान जब नहीं बना था 1857 जिसको आप और हम जंग आज़ादी के नाम से जानते हैं, एक वॉर हुई थी उस वक्त क्योंकि यहाँ पे बहुत बड़ी जंग थी और यहाँ से कुछ लोग माइग्रेट होके गए थे, ये मतलब बात रिकॉर्ड में मौजूद है। और फिर हुआ ये कि उन लोगों को वापस किया गया और कहा गया कि जी उनकी वहाँ पे उनकी ख़वातीन को रोका गया। एक तो ये एक बात की जाती है। बट जो सबसे ज़्यादा हुई है वो 1947 से शुरू होती है और वो ये है कि जिस वक्त पाकिस्तान और हिंदुस्तान यानी अलग हो गए, पार्टीशन हो गई, तो उस वक्त मतलब being a neighbour country, being a Muslim country, उन्होंने पाकिस्तान को रिकॉग्नाइज नहीं किया था। तो कहते कि जी उस वक्त से ये चीज़ें आ रही हैं। एक मतलब मैं ये कहूँगा कि एक हमारे पश्तो में कहते हैं तरबूर वली, तरबूर बेसिकली कहते हैं पश्तो में कज़न्स को, जो आपके चचा के या ताया के जो अंकल्स के जो होते हैं बेटे वगैरह होते हैं, आपस में उनकी होती भी बड़ी दोस्ती है, लेकिन सम टाइम चीज़ों पे उनकी आपस में क्लैशेस भी होते हैं और पश्तूनों में अनफॉर्चुनेटली बहुत होते हैं जायदादों वायदादों के झगड़े, अब कम हुए हैं। तो ये उस वक्त से ये चीज़ चलती हुई आ रही है। फिर यकीनन आपको भी पता है, मुझे भी पता है, हमारे देखने वालों को भी, कि ड्यूरंड का इशू अफगानिस्तान जो क्लेम करता है कि एक डिस्प्यूटेड एरिया है, ये मतलब आपका नहीं है, ये हमारा एरिया है, हम इसको मानते नहीं हैं। तो ये भी एक चीज़, तो दो तीन ये बड़ी चीज़ें चलती हुई आ रही हैं। लेकिन अ, मैं ये कहूँगा कि अगर ऐसी चीज़ होती तो फिर तो अ, शायद ईस्ट और वेस्ट जर्मनी जब हुआ करते थे या फिर यूरोपियंस के बीच में जंगें हुआ करती थी, तो उसके बाद आज उनको एक टेबल पे बैठकर और अपने मसले हल करना चाहिए ही नहीं था। मतलब ऐसी जंगें कहते हैं हुई हैं, हिस्ट्री में मौजूद हैं। तो फिर पाकिस्तान और अफगानिस्तान में क्यों, या पाकिस्तानी और अफगानियों में क्यों? लेकिन एक अजीब किस्म की नफ़रत है, ऐसी नफ़रत है कि मैं आपको बता दूं कि अगर कोई किसी को पता चलता है, लेट सपोज जो पाकिस्तानी वहां पे जाते हैं, मैं खुद भी गया हूं, मैं ये नहीं कहता, मैं बहुत अच्छे तरीके से जहां पे भी गया हूं मैं, मैं बहुत अच्छा ट्रीट हुआ हूं, मैं बिल्कुल ये बात नहीं करूंगा। मतलब सिर्फ एक दो छोटे इंसिडेंट्स के अलावा जो तालिबान फोर्सेस के साथ छोटी मोटी वो हुई थी, वो भी उनके नीचे जो लेवल के लोग होते हैं उनके साथ, ऊपर लेवल का किसी ने मेरे साथ कुछ ऐसा वो नहीं किया, कोई बदतमीजी या वो वो भी बॉर्डर के ऊपर। तो एक इस किस्म की है, वो कहते हैं कि जी आ, ये पाकिस्तान है, ये अफगानिस्तान है, यकीनन अलग अलग कंट्रीज हैं, लेकिन ये कहते हैं कि यहाँ पे जो लॉज एंड रेगुलेशंस हैं वो हमारे ऊपर लागू नहीं होते।
अगर बॉर्डर के उस पार इस पार हम लोग रहते हैं तो हमें बस इसी तरीके से आने जाने दिया जाए। तो मैं एक क्वेश्चन मतलब पूछता हूँ डॉक्टर साहब आप भी बहुत रहे हैं बहुत सारी कंट्रीज़ में आप रहे हैं। अभी पाकिस्तान अफ़गानिस्तान के बीच पाकिस्तान और हिंदुस्तान के बीच में इतना सा बॉर्डर है मतलब जिसे कहते हैं ना दो गज टू, टू मीटर से ज़्यादा के एरिया नहीं है जो बीच में वो गेट गेट्स लगे हुए हैं दोनों साइड पे। अभी मैं कुछ दिन पहले वाघा पे जब मैं देख रहा हूँ कि यार कितनी जगह है मतलब कितना डिस्टेंस है ये शॉर्ट सा डिस्टेंस है लेकिन नहीं जा सकते क्योंकि अपना एक कानून है हिंदुस्तान के अपने रूल्स रेगुलेशन है ये नहीं कि वो वीजे नहीं देते वीजे देते हैं लेकिन वो देखभाल के जिनको देना होता है वो दे देते हैं जिनको नहीं देना वो नहीं देते। सेम लाइक that Pakistan में भी हुआ कि पाकिस्तान ने जो गलतियाँ की 1979 में सोवियत वॉर का हिस्सा बनकर अमेरिका का साथ दे रहे थे जिहाद के नाम पे। फिर उसके बाद 2001 में उसके ऊपर भी अफगानियों को गुस्सा है। डॉक्टर साहब मतलब ये मैं दो तीन चीजें इसलिए बता रहा हूँ कि जिन जिन चीजों के ऊपर वो अक्सर बात करते हैं, हमारे दोस्त यार हैं और वो बताते हैं कि भाई हमें बुरा लगता है कि आप हमारे यहाँ इंटरफेरेंस क्यों करते हैं। और मैं ये बात as a Pakistani as a journalist मैं ये कहता भी हूँ कि यार हमें अपना घर सीधा करना चाहिए, हमें अफ़गानिस्तान से वो जिस तरीके से अपने आप को रखे, ईरान के साथ उन्होंने कैसे ताल्लुकात रखने ये उनका मसला है, हिंदुस्तान के साथ उन्होंने कैसा ताल्लुक रखना ये उनका अपना मसला है, रशिया अमेरिका के साथ कैसा ताल्लुक रखना ये उनका अपना मसला है, मुझे अपने घर को ठीक करना है। तो वो <clears throat> चीजें जो हुई स्पेशली 2001 में जो मतलब अफ़गानिस्तान पूरे डिसमेल्ट होके और दोबारा से अभी तो बना भी नहीं है, बनने लगा है, तो उसके ऊपर यकीनन उनकी उनके लोग दरबदर हुए, इसमें कोई डाउट नहीं है कि हमने अमेरिका का साथ देकर हमें चलो माली फ़ायदा तो हुआ, लेकिन कंट्री तो उनका तबाह बर्बाद हुआ ना, उनका एक कल्चर पूरा जिसे कहते हैं कि एक ओपन सोसाइटी हुआ करती थी 1978-79 तक यूनिवर्सिटीज में जो है वो लड़कियाँ स्कर्ट्स पहन के आया करती थी काबुल यूनिवर्सिटी में, सिनेमाज खुले होते थे और मुझे अच्छी तरह से मतलब मेरे फादर और मेरे मतलब जो फैमिली के जो सीनियर लोग हैं वो कहते थे यार पेशावर से लोग बाकायदा मूवीज देखने के लिए जलालाबाद और काबुल में जाया करते थे 78 से पहले, 79 से पहले, ये इतना एडवांसमेंट थी। हालाँकि उस वक्त पेशावर भी एक बड़ा अच्छा शहर हुआ करता था, एक पुरअमन शहर हुआ करता था और इस तरह की कोई चीज नहीं थी। हमें इन चीजों के ऊपर जब तक क्लैरिटी नहीं लेके आएँगे तो मेरे ख्याल में ये नफरत खत्म नहीं होगी जब तक अफगानिस्तान वालों को अफगानिस्तान भाई आप जाने आपका काम जाने, जब तक हम इससे हाथ पूरा नहीं निकालेंगे और हम कहेंगे कि सर हमें अपना काम करने दें, हम मांगते हैं या मजाक उड़ाते हैं हमारा, हम दुनिया से भीख मांग रहे हैं या आईएमएफ से मांग रहे हैं या आपसे मांग रहे हैं या किसी और से मांग रहे हैं, हमें अपना मांगने दे और आप अपना करें, तो तब जाके शायद इन चीजों में थोड़ी सी कमी आएगी, अदरवाइज इसके अंदर कमी नहीं आती। और एक चीज और मैं फिर खत्म करता हूं, एक चीज और है डॉक्टर साहब, बहुत सारे लोग अफ़गानिस्तान के अ, हमारे साथ हमारे चैनल पे भी काम करते रहे, वो बाहर चले गए। कोई अमेरिका में है, कोई यूके में है, कोई कहाँ पे है। वो वहाँ से ट्विटर पे ना बैठकर सुकून पुरसकून जगह पे बैठे हुए हैं। वो जी वहाँ से बड़ा वो कर रहे होते हैं। भाई अगर आपको इतना है, मतलब इतना दर्द आपको हो रहा है, तो आप एक काम करें, आप आके काबुल में क्यों नहीं बैठते? आप आके जलालाबाद में क्यों नहीं बैठते? आप आके हेलमंद में क्यों नहीं बैठते? अमेरिका से तो बैठ के ट्वीट मैं भी कर लूँगा। मतलब बहुत सारे हमारे पाकिस्तानी भी वहाँ पे बैठे हुए हैं, वो जो इमरान खान के ज़माने के भागे हुए हैं, वो वहाँ पे बैठे हुए हैं और वो वो गालम-गलोच और पता नहीं क्या कुछ कर रहे होते हैं। What the thing is कि आप खुद सुकून से रह रहे हैं, लेकिन बाकी लोगों को सुकून से नहीं रहने देते। तो वो जिसे कहते हैं ना कि वो अ, जिसे कहते हैं ना जलती पे तेल भी डाल रहे होते हैं कि भाई ये तो ये कर दिया, वो तो वो कर दिया। मैं कहता हूँ हाँ, पाकिस्तान को एक रिस्पेक्टेबल वे में, किसी के साथ ज़्यादती नहीं होनी चाहिए। वो अफ़गानिस्तान से कोई उसका ताल्लुक हो या किसी और जगह से ताल्लुक हो, बिल्कुल एक इज़्ज़त के साथ, एक तरीक़ाकार के तहत उनको बताया जाए कि भाई ठीक है, आप हमारे साथ रहे, हमारे पड़ोसी भी हैं, आप मुस्लिम या नॉन मुस्लिम को एक साइड पे कर लेते हैं, लेकिन आपका अपना मुल्क है, वहाँ पे एक हुकूमत है या जो भी कुछ है, इंटरनेशनल कम्युनिटी भी उसको देख रही होती है, आप लोग अपना सँभाल सकते हैं। हमसे गलतियाँ हुई, कोताहियाँ हुई, उसके ऊपर हम सॉरी करते हैं और कर लेना चाहिए। मेरा ख़्याल दिल बड़ा कर लेना चाहिए पाकिस्तान को कि भई हमसे अगर कोई गलतियाँ हुई हैं, हमें आप माफ़ कर दें, दिल से हम आपको कर देते हैं, आप अपना घर चलाएँ, हम अपना घर चलाने दें। तो शायद तब जाके डॉक्टर साहब ये नफ़रतें अ, जो शायद मतलब अब तो सेंचुरी होने वाली है या सेंचुरी से भी ज़्यादा टाइम हो गया, बिफोर the partition मैं कह रहा हूँ, उस वक़्त की नफ़रतें और चलती हुई आके बढ़ी हैं। तो शायद इसमें कोई कमी आ जाए, अदरवाइज़ ये बढ़ती जाएँगी। कभी हम कहेंगे अफ़गानियों को हम निकाल दें, इल्लीगल रह रहे, कभी हम कहेंगे ये अ अ, बॉर्डर पे ये टेररिज़्म कर रहे हैं, इसलिए हम ये कर रहे हैं, फलाँ जगह पे ये हमला कर दिया, ये उनके लोग इन्वॉल्व थे। जब तक ये क्लैरिटी नहीं आएगी तो मेरे ख़्याल में हालात बेहतर होना दोनों कंट्रीज़ के बीच में मेरे ख़्याल नामुमकिन नज़र आता
अच्छा फ़खर भाई एक बात मुझे समझाइए और शायद इसको हम और अफगानी ज़्यादा समझ पाएँगे लेकिन मैं इसको पाकिस्तानी पर्सपेक्टिव से समझना चाह रहा हूँ।
जी, जी।
किसी अफगानी से भी एक दिन हम बात करेंगे और एक जैसे अब मान लीजिए मैं पंजाबी हूँ, मान लीजिए ऐसा, और मैं इंडियन पंजाबी हूँ और कोई पाकिस्तानी पंजाबी है, ठीक है?
ज़रूर। जी, जी। जी।
उसी तरह से कोई अफगानी पश्तो है और एक पाकिस्तानी पश्तो है, ठीक है?
जी, बिल्कुल।
तो एक इंडियन पंजाबी ये देखते हैं यार मेरा घर टूट गया, आप समझ रहे हैं?
जी।
तो एक अफगानी पश्तो ये पूछ रहा है कि या मैं समझना चाह रहा हूँ, मैं इसको समझना चाह रहा हूँ, जस्ट लाइक that ना, चूँकि आप दोनों तरफ के लोगों से राब्ते में हैं, आप मुझसे ज़्यादा लोगों को जानते हैं, आप समझ समस्या को भी समझते हैं।
जी। जी, जी।
तो जो एक क्या ये ऐसा नहीं है कि आ, मतलब पाकिस्तान का जो आइडिया है ये पाकिस्तानियों से ज्यादा उसके पड़ोसियों को भेजा जाना था, बेचना था, यानी कि Afghanistan should have bought it, India should ने खरीदा नहीं और वो ये मानते हैं। हेलो जी, आवाज आ रही मेरी आपको?
जी, आपकी आवाज़ कट रही है, अगर अ, रिपीट कर लें तो फिर मुझे क्वेश्चन पूरा सुनाई दे देगा।
जी जी जी, मेरे मेरे यहाँ से ट्रबल है।
जी, जी।
तो मैं ये पूछ रहा था कि ये जो आपके यहाँ के लोग, जो पाकिस्तानी जो हैं, वो जब पाकिस्तान को देखते हैं और जब एक अफगानी पाकिस्तान को देखता है तो क्या वो सेम अंडरस्टैंडिंग रखते हैं, या वो हिंदुस्तानियों का दर्द इसलिए समझते हैं क्योंकि वो कहते हैं यार हमें लगता है यार पंजाब तो हमारा था अब तो टूट गया, या मोहनजोदाड़ो हमारा था अब टूट गया, और ये सब एक हमारी लैंड हुआ करती थी।
जी।
तो एक दर्द है हमें पाकिस्तान बनने का, हर हिंदुस्तानी के दिल में एक दर्द है, ठीक है ना, क्योंकि जमीन जाती है अपनी पुरखों की तो दर्द होता है, ठीक है ना।
जी, जी। जी। जी।
तो आप क्या कहेंगे कि एक अफगानी क्या उसी दर्द से एक पश्तून जब देखता है, क्योंकि वो उज़्बेक वाला पश्तून तो उसका हिस्सा नहीं है, क्योंकि पश्तून तो वो इधर आता जाएगा, अफगानिस्तान से ज्यादा वो हिंदुस्तान की तरफ आएगा।
हुँ।
और हमारे यहाँ तो मतलब चूंकि हमारे हिसाब से तो पश्तून से हमारा एक रिलेट, मतलब इंडिया बिना पश्तून के कंप्लीट नहीं होता। उसका रीजन ये है कि वेदों में भी पश्तून का जिक्र है, महाभारत में भी पश्तून का जिक्र है, क्योंकि गांधारी जो कि दुर्योधन की माँ थी वो गांधार से आई थी, जिनको आज आप कांधार कहते हैं।
जी, जी।
तो हमारा तो हिस्टोरिकल कनेक्शन है, उसके बिना हम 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 तो अधूरे हैं। तो आप ये समझाइए कि क्या ये एक वजह है कि अफगानी पाकिस्तान को समझ नहीं पा रहे बिकॉज कि वो इस आइडिया ऑफ पाकिस्तान को नहीं समझ पा रहे?
देखिए, उम, मैंने आपको बताया कि अफ़गानिस्तान के लोगों का एक इश्यू है, वो अ, म पाकिस्तान के हवाले से, स्पेशली पाकिस्तान के हवाले से। वो कहते हैं उनका एक मतलब आप किसी भी अफ़गानी मतलब बेशक मेरे दोस्त हो या कोई और आपके यार दोस्त हो, आप उनसे बात करेंगे तो वो हर चीज़ की रिस्पांसिबिलिटी पाकिस्तान पे डाल देंगे। ये ये बड़ी क्लियर है क्योंकि हमारे साथ क्लास में पढ़ते रहे, एक रूम में हम रहते रहे, हॉस्टल्स में और बहुत बड़ी खुली गपशप होती थी। अब भी इवन अ, उनके साथ यारी या दोस्ती है, उसमें से ज़्यादातर अ, दोस्त हमारे अब यूरोपियन कंट्रीज़ में कहाँ-कहाँ रह रहे हैं। जब आते हैं तो अ अ, हमेशा चक्कर लगाते हैं इस्लामाबाद में और बड़ी गपशप चलती है हमारी। क्या चीज़ है? मैं उनसे कहता हूँ कि यार मैं मान लेता हूँ, ठीक है, कि यार सारा कसूर पाकिस्तान का है, लेकिन आप तो आपस में भी अ, एक-दूसरे के साथ जिसे कहते हैं कि मतलब जो पंजशीरी है अ अ, म क्या नाम था मसूद, उसका मैं नाम भूल गया हूँ उसका, अली मसूद के फादर जी।
हाँ, मैं समझ गया।
अच्छ मैंने कहा यार वो आपके साथ या आप उनके साथ क्यों लड़ रहे हैं? या बाकी उज़्बेक है, काज़िक है, मुख्तलिफ जो लोग रहते हैं, मैं कहा क्या वो पाकिस्तान वालों के कहने पे आपसे आपस में लड़ रहे हैं? आपस में भी तो आप अपने घर को ठीक नहीं करते। अगर कारज़ई साहब आते हैं तो किसी और को तकलीफ होती है कि यार कारज़ई को कैसे निकालना है। हालाँकि एक अच्छे आदमी थे, बड़े ज़बरदस्त किस्म के मौज़ू आदमी थे। फिर उसके बाद गनी साहब आते हैं, गनी साहब के पीछे भी गनी साहब के भी बड़े गिले-शिकवे रहते थे पाकिस्तान से, मैं ये नहीं कहता कि उनके गिले-शिकवे नहीं होते थे, लेकिन उसको भी आप नहीं छोड़ते। अब तालिबान आपके मुल्क के ऊपर वो कौन है? वो तालिबान आप कहते हैं जी इन्फ्लुएंस पाकिस्तान का था, वो तो पाकिस्तान को अब सीधी-सीधी धमकियाँ दे रहे हैं। मुल्ला याकूब ने कहा कि आप अगर इनको भेजेंगे, दो दिन पहले उनका स्टेटमेंट है पश्तो में कि भाई इसके आपको बड़ा मुश्किल जिसे कहते हैं ना मुश्किल चीजें भुगतनी पड़ेंगी। तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि अफगानिस्तान के लोग अपने मसलों को, अपने प्रॉब्लम्स को समझने की कोशिश करें, ना कि मैं ये कहता हूँ कि भाई तोरखम एक बॉर्डर है, आप इसको नहीं मानते, ये आपका कसूर है। मैं इसको नहीं, मैं अगर उस तोरखम बॉर्डर को क्रॉस करता हूँ तो हमेशा मेरा ये पासपोर्ट पड़ा हुआ है, अभी आपको अफगानिस्तान के तीन वीजे मैं दिखा सकता हूँ कि तीन दफा मैं गया हूँ, तीनों दफा मैंने वीजा लगवाया। हालाँकि मैं बगैर वीजे के भी जा सकता था, लेकिन क्यों नहीं जाता? नहीं भाई, एक मुल्क है, मैं उसको एज ए मुल्क वो करूँगा, वो पाकिस्तान का कोई प्रोविंस नहीं है कि मैं बगैर आईडी कार्ड जेब में डाल कर मैं निकल जाऊँ। सेम लाइक that, ये उनको समझने की जरूरत है। क्यों ये गिला जो है उनको ईरान से नहीं है, वहाँ पे मतलब दोनों के आपस में एक जैसे लोग रहते हैं, ईरानियन बॉर्डर के ऊपर भी पर्शियन रहते हैं दोनों साइड्स पे, अफगानिस्तान में भी और ईरान में, ईरान तो सारा पर्शियन है। फिर उज़्बक और काजिक, काजिकिस्तान और उज़्बेकिस्तान बॉर्डर पे रहते हैं। अब उनके साथ वो वाले मसले उनके नहीं है, वहाँ पे प्रॉपर सिस्टम है, वहाँ से वो ऐसे नहीं है कि कोई मतलब जिसे कहते हैं कि भेड़ बकरियों की तरह लोग आना शुरू कर दे या जाना शुरू कर दे, दोनों साइड से नहीं हो रहा। ये चीज असल में मैं फिर वही करूँगा कि बात घूम के वही पाकिस्तान की पॉलिसी पे आती है कि 1979 पे जब पाकिस्तान ने दरवाजे खोल दिए थे, उन्होंने कहा भाई ये हमारा मुल्क है, ये आपका मुल्क है। तो जब ये वाली बात उनके जहनों में बैठी हुई है, वो निकलना जो है वो बड़ी मुश्किल है। फिर आपने कहा कि जी बॉर्डर के दोनों आर पार पश्तून्स रहते हैं, इसमें कोई डाउट नहीं, बिल्कुल रहते हैं। जो बॉर्डर के बिल्कुल लाइन के ड्यूरंड लाइन के साथ जो अफगान पाकिस्तान अफगानिस्तान बॉर्डर्स के लोग हैं, बहुत सारे लोगों की रिश्तेदारियाँ हैं, इसमें भी कोई मैं मैं इसमें ये नहीं कहता कि नहीं रिश्तेदारियाँ उनकी नहीं है, but what the thing is कि रिश्तेदारियों का क्या मतलब है कि अब इस बॉर्डर को हम खत्म कर दें। अब मैं मर्दान से ताल्लुक रखता हूँ, मर्दान तुरखम से मेरे ख्याल में हार्डली डेढ़ घंटे की ड्राइव पे है। तो अब मैं कहूँ कि यार इसको बिल्कुल मतलब खत्म कर दो, इसके बीच में कोई वो नहीं होना, कोई तो लाइन, यानी किसी आप यानी आपके भाई का घर होगा आपसे अलग, उसके बीच में भी कोई लाइन होगी, आप कहेंगे कि ये मेरे भाई का घर है, हालाँकि आपका भाई है, एक ही पेरेंट से आप दोनों मतलब है, आपकी बहन का घर घर होगा तो उसके अंदर उन्होंने एक पार्टीशन रखी होगी कि यार ये मेरी सिस्टर का घर है, या ये मेरे कजन का घर है, या ये मेरे किसी और भाई का घर है। तो ये तो एक तरीका कार है, ये तो नहीं हो सकता। मैं कहता हूँ कि आज भी डॉक्टर साहब यकीन करें कि आज मुझे कुछ लोगों के साथ बैठना हुआ संडे को, मुझे पता है उन्होंने क्या बोला, मुझे कहते हैं यार ये पाकिस्तान और हिंदुस्तान के बीच में अवाम तो एक दूसरे के साथ इतना प्यार मोहब्बत रखती है, कहते ये गवर्नमेंट की पॉलिसीज है जो एक दूसरे से उसको अलग करती है, कहते हमारे दिलों में तो कोई नफरत, यकीन करें बस। और एक, मतलब ऐसे लोगों से ये मैंने आज बातें सुनी कि मैं हैरान हुआ हूँ। आज की मैं आपको बात बता रहा हूँ, कोई झूठ नहीं है इसके अंदर। मैं कहा यार बिल्कुल सही कह रहे हो, मैं कहा वहाँ पे भी बॉर्डर के उस पार भी ऐसे लोग रहते हैं, हमारे जैसे लोग हैं, हमारी जैसी ज़ुबान बोलते हैं। मैं कहा कोई ऐसे नहीं है कि हाँ, मज़हब उनका अलग है तो मज़हब तो मैंने कहा कि चाइनीज़ का भी हमसे अलग है। वो कौन-सा वो कोई मतलब रशियन का भी हमसे मज़हब अलग है। फिर हमारे यूके में इतनी दुनिया रहती है, यूरोप में रहती है, उनके भी मज़हब को <laughs> बिल्कुल रिलिजन अलग है, अमेरिका भी अलग है। मतलब रिलिजन का तो कोई मैं कहता हूँ कि कोई चीज़ नहीं है। ईरान के साथ हम सेम रिलिजन के लोग हैं, लेकिन आना-जाना वहाँ पे नहीं है। हिंदुस्तान के साथ ज़्यादा उसके मुकाबले में ज़्यादा मैं कहता हूँ कि बाउंडनेस है। लोग ज़्यादा मतलब ईज़ी फील करते हैं हिंदुस्तान में जाकर और ज़्यादा मतलब एडजस्ट हो जाते हैं ईरान की बजाय। अगर मुस्लिम और नॉन मुस्लिम का होता तो मैंने कहा यार ये हमारी मुसीबत ये है कि कुछ ऐसी चीज़ें बनाई गई हैं कि वो आम जो अवाम है, आम लोग उसको भुगत रहे होते हैं। मैं कहता हूँ बॉर्डर सिस्टम को बेहतर करके जो पश्तून्स हैं या एक प्रोसीजर अभी क्योंकि पाकिस्तान ने एक वीज़ा सिस्टम निकाला हुआ है, अफ़गानिस्तान के ज़्यादातर लोग कारोबारी हैं। नौकरियाँ वो लोग कम करते हैं, कारोबारी लोग हैं और बड़े अच्छे कारोबारी लोग हैं, बड़े ट्रस्टेड किस्म के कारोबार कारोबारी लोग हैं। उनको बाकायदा दिया जाए, वीज़ाज़ दिया जाए और मैं कहता हूँ प्रॉपर एक सिस्टम उनका रखा जाए, बहुत अच्छा बिज़नेस करते हैं। ट्रांसपोर्टेशन में उनका बिज़नेस मैं कहता हूँ कोई मुकाबला नहीं कर सकता। हमारे अफरीदी जो हमारे भाई हैं खैबर पख्तूनख्वा के या फिर ये लोग हैं, ये 2 लोग या औरकज़ई हैं, ये 3 लोग ऐसे हैं, शिनवारी बल्कि सॉरी 4 ये आपस में मतलब करीबी रह रहने वाले लोग हैं। ये 4 लोग ऐसे हैं कि जो पाकिस्तान की गुड्स ट्रांसपोर्ट को ये लोग कंट्रोल करते हैं। तो मैं कहता हूँ यार आप इनको एक तरीके के साथ डील करें। फिर कुछ लोग डॉक्टर साहब कुछ चीज़ों को अ, मतलब एक्सेजरेट करते हैं, प्रोपेगेट भी किया जाता है। मैं ये नहीं कहता कि अफ़गानियों के साथ कभी गलत नहीं हुआ होगा पाकिस्तान में। लेकिन अगर मैं यही चीज़ लेके बैठ जाऊँ तो बहुत सारे पाकिस्तानियों के साथ भी अफ़गानिस्तान में बहुत कुछ होता है या हुआ है। तो अब उस चीज़ को अगर मैं उस चीज़ को लेके बैठ जाऊँ तो फिर चीज़ें तो सेटल डाउन नहीं होंगी। बात सिर्फ़ ये है कि बिल्कुल वो अगर यहाँ पे रहते हैं, दुनिया के हमारे सारे पाकिस्तानी मैं कहता हूँ किश्तियों में जाके यूरोप पहुँचते हैं। डूब भी जाते हैं, फिर भी पैदल भी जा रहे होते हैं, वो पहुँच जाते हैं वहाँ पे। कहते हैं कि वो हमें नेशनैलिटी चाहिए। तो एक प्रॉपर प्रोसीजर देखा जाए क्योंकि इस वक़्त डॉक्टर साहब पाकिस्तान के हालात ऐसे हुए हुए हैं, यकीन करें कि सिक्योरिटी सिचुएशन इंतहा की खराब है और इसमें ये मैं नहीं कहूँगा कि सारा अफ़गानिस्तान की वजह से खराब। इसकी वजह ये है कि हमारे यहाँ प्रॉपर इस तरह का सिस्टम अभी बन रहा है कि जहाँ पे रिकॉर्ड होगा कि ये फ़खर यूसुफ़ज़ई कौन है, इसके फादर, इसके ग्रैंडफ़ादर या फिर इसके बाकी लोग। फिर इसी तरह अगर अफ़गानिस्तान का कोई आदमी यहाँ रहता है तो बिल्कुल रहे। लोग रहते हैं, ऐसा कोई अनहोनी बात नहीं है कि मतलब कोई अफ़गानिस्तान के लोग यहाँ पे रहेंगे तो कोई मतलब आसमान टूट जाएगा, नहीं। लेकिन व्हाट द थिंग इज़ कि उनका प्रॉपर एक रिकॉर्ड मैं कहता हूँ कि वो मेंटेन किया जाए, इससे उनकी ज़िंदगी भी आसान होगी और मेरे ख़्याल अब पाकिस्तानियों की ज़िंदगी भी आसान होगी। और यकीन करें कि डॉक्टर साहब एक चीज़ आज मेरे एक दोस्त ने मुझे एक वीडियो भेजी सिंध में। सिंध में बहुत बुरा हाल हुआ हुआ है वहां पे, क्योंकि हमारे पश्तून जाते हैं, वैसे कराची में तो बहुत ज्यादा है, फाइव मिलियन रहते हैं, तो सिंध में भी बाकी जगहों पे भी काम दाम के लिए लोग जाते हैं। <clears throat> तो वहां पे लोग, आम लोग जाके उनके आईडी कार्ड चेक करते हैं कि भाई आप कहाँ से हो। अब वो कहते हैं जी मैं जोब से हूँ, जोब के पश्तून हैं जो नॉर्थ बलूचिस्तान है, वो पश्तून 65% पॉपुलेशन पश्तूनों की, या हमारे खैबर पख्तूनख्वा के लोग हैं। तो उसके ऊपर मुझे भी बुरा लगता है, तकलीफ होती है कि यार अगर उसकी लैंग्वेज, मतलब वो सिंधी नहीं बोल पाता या उसकी उर्दू में जिस तरह का टच आता है हम पश्तूनों के, तो आप उसकी वजह से उसके आईडी कार्ड चेक करते हो कि यार ये अफगानी तो नहीं है। भाई ये आपका काम नहीं है, गवर्नमेंट इसके लिए प्रॉपर एक सिस्टम बनाए। बहुत सारे इनके पास लोग हैं, पुलिस है इनके पास, स्पेशल ब्रांच है इनके पास, आईएसआई, आईबी और पता नहीं कितने सात आठ किस्म की एजेंसीज हैं, एफआईए है इनके पास एक प्रॉपर, फिर नादरा है इनके पास, नेशनल डेटाबेस अथॉरिटी है इनके पास, उसको इस्तेमाल करके एक प्रॉपर तरीके से, और फिर ये अफगानिस्तान की गवर्नमेंट के साथ बैठकर, काबुल गवर्नमेंट के साथ बैठकर जो अभी मौजूदा है उनके साथ बैठकर ये क्लियर करना पड़ेगा कि सर आपके लोग आएंगे, बिल्कुल पहले भी आते थे अब भी आएंगे, लेकिन उसके लिए ये प्रोसीजर होगा जिस तरह हम बाकी कंट्रीज में, ईरान में आपके लोग जाते हैं या हिंदुस्तान में आपके लोग जाते हैं या कजाकिस्तान उज्बेकिस्तान में आपके लोग जाते हैं, प्रॉपर डॉक्यूमेंट्स के साथ जाते हैं, बिल्कुल जाएं। कोई मतलब ऐसा नहीं कि भाई पेशावर अफगानिस्तान के लोग नहीं आ सकते, हजार दफा है, दो हजार दफा है, मर्दान है, इस्लामाबाद है, लाहौर है, कराची है, क्वेटा है, कोई टेंशन नहीं है। लेकिन एक पता तो हो कि यार कौन इंटर हुआ और कौन यहां से गया। यकीन करें कि 65,000 लोग सिर्फ तोरखम बॉर्डर से डेली बेसिस पे डॉक्टर साहब गुजरते हैं। अगर आप उस बॉर्डर की वीडियोस यकीनन आपने देखी होंगी, लेकिन अगर आपका कभी गुजर हो तो आप कान पकड़ लेंगे कि यार ये क्या हो रहा है, मतलब इस तरह का भी बॉर्डर हो सकता है, इस इस किस्म का बॉर्डर है। मतलब आप अक्सर नेपाल गालिबन आप कहते हैं कि आपका शायद फ्री बॉर्डर है, तो मैं नहीं कहता कि उसके ऊपर इस तरह का रश होता होगा जो हमारे तोरखम या फिर स्पिन बोल्दक के ऊपर। आप अगर एरियल व्यू ले लेना तो आपको सिर्फ सर ही सर नजर आएंगे यार इतने लोग आ रहे हैं और इतने लोग जा रहे हैं। तो ये चीज अगर सिस्टमेटिक हो जाएगी तो मेरे ख्याल है इसका फायदा अफगानिस्तान और पाकिस्तान दोनों को होगा। एक तो यह है कि बहुत दफा ऐसा होता है डॉक्टर साहब कि एक बेचारा आदमी आया होता है इलाज मुआलजे के लिए हॉस्पिटल्स में, इस्लामाबाद के, पेशावर के, वो लोग आते हैं, फिर उनके पास जब प्रॉपर चीजें नहीं होती, पुलिस वाले उनको तंग करते हैं, उनसे पैसे लेते हैं। तो कम से कम इन चीजों से उनकी जान छूट जाएगी। जब उनके पास एक चीज होगी, एक कोई उनसे पूछेगा कि वो कहेगा भाई ये मेरा पासपोर्ट है, ये इसके ऊपर ये वीजा है और ये मेरे डॉक्यूमेंट्स हैं, that's it. कोई कोई किसी को कुछ नहीं कह सकता, बेशक जो मर्जी कह दे, कोई किसी को कुछ नहीं कह सकता। वो कहीं पे भी जाएगा तो कोई उसको तंग नहीं करेगा। तो मेरे ख्याल में इसको एक अंडरस्टैंडिंग के साथ करना पड़ेगा, बेइज्जती इंसल्ट वाले वे में, क्योंकि बहुत सारे हमारे पश्तून भी इस पे नाराज हैं, खैबर पख्तूनख्वा के, बलूचिस्तान के। वो कहते हैं नहीं यार, आप एक तरीका कार बनाओ, एक प्रॉपर प्रोसीजर बनाओ, आप इधर से उठाओ उनको, लेकिन ऐसे नहीं कि मतलब आप जिसे कहते हैं कि धक्के मार मार के कहो कि आपने इनको निकालना है। तो इसके ऊपर सर बात हो रही है, और मेरे ख़्याल से अब काबुल से भी मैसेज आया हुआ कि भई आप इनको भेजें, लेकिन इस तरीके से नहीं जिस तरीके से आप भेज रहे हैं। तो शायद अब मुझे लग रहा है कि पाकिस्तान भी थोड़ा-सा ना टोन डाउन किया पाकिस्तान ने। तो अब जो लोग गए वो गए और जो जाएँगे तो शायद वो एक प्रॉपर तरीक़ाकार के तहत जाएँगे क्योंकि उनके बायोमेट्रिक्स और बाकी सारी चीज़ें एक रिकॉर्ड मेंटेन करने की कोशिश कर रहा है पाकिस्तान। अगर कर जाए तो, मुझे वैसे यकीन नहीं है, मैं आपको स क्लियर कट बता दूँ डॉक्टर साहब, आज से 8-10 साल पहले भी गनी साहब की हुकूमत में यूएनएचसीआर ने डेढ़-डेढ़ सौ डॉलर देते थे अ, पर पर्सन, वो लोग ले लेते थे, वो जाते थे और यकीन करें उसके अगले दिन हमारे बहुत सारे जानने वाले वो चले जाते थे। मैं कहा यार तुम वापस आ गए, कहते हैं हाँ बस ठीक है ना, वो पैसे लेने के लिए हम गए थे वापस आ गए। फिर यहाँ पे इस्लामाबाद में फिर रहे होते थे। तो ऐसे ये मैं आपको यकीन करें कि कोई जिसमें कोई झूठ नहीं, मैं आपको वो लोग बता रहा हूँ जो मेरे पर्सनली मेरे जानने वाले। <laughs> तो ऐसे भी मतलब वो चीज़ें होती हैं। तो ये कि अगर प्रोसीजर प्रॉपर हो जाता है तो मेरे ख़्याल में बेहतर हो जाएगा दोनों के लिए और ये नफ़रतें जितनी कम की जाए अ, बजाय इसके कि हम उसके ऊपर तेल डालते रहे आग के ऊपर और उसको मज़ीद भड़काएँ, तो नहीं होना चाहिए। अफ़गानिस्तान को भी, उनके लोगों को भी थोड़ा-सा अ, जो कुछ हुआ है, अब वो गुज़र गया। हम भी हमने भी बहुत कुछ जिसे कहते हैं खोया है उसकी वजह से। हमारी गलती थी, मैं ये नहीं कहता मैं उनकी गलती नहीं लेकिन हमने भी बहुत कुछ खोया है। हमारे मुल्क में अ, 79 से पहले कोई बम और कलाशिनकोव ये जानता भी नहीं था। लेकिन उसके बाद हर तरफ यही चीज़ें चल रही हैं। क्यों? उसकी वजह यही है कि हमने उसमें अमेरिका तो चला गया, अमेरिका तो हज़ारों किलोमीटर यहाँ से दूर है, उनको तो कोई फ़र्क ना कल पड़ता था ना आज पड़ता है और ना आइंदा उनको पड़ना है, क्योंकि यहाँ तो वो है नहीं। तो डायरेक्टली फ़र्क हम पे, अफ़गानिस्तान पे, ईरान पे, हिंदुस्तान पे या किसी इस रीजन के कंट्रीज़ पे पड़ता है। इसके लिए सोचने की ज़रूरत है। बाकी अ, चलता रहता है, छोटी-मोटी चीज़ें होती रहती है और नफ़रतों से चीज़ें ठीक नहीं होती। मेरे ख़्याल में मज़ीद ख़राब होती हैं। अ, वो चीज़ नहीं करनी चाहिए। अभी हमारी केयरटेकर गवर्नमेंट हो या हमारी एजेंसीज़ हो या बाकी लोग हो या अफ़गान अ, की जो इंटरिम गवर्नमेंट है वहाँ पे तालिबान की, उनको भी ठंडे दिमाग के साथ सोचना चाहिए और बैठना चाहिए आपस में। मैं कहता हूँ हर चीज़ मसाइल जितने बड़े हों वो बात करके टेबल पे बैठ के हल हो सकते हैं, ना कि हम लड़ाई झगड़े करेंगे, हम सोशल मीडिया पे एक-दूसरे को गालम-गलौज करेंगे, वो का काबुल में जाके पाकिस्तान का फ्लैग अ, जला देंगे या यहाँ पे हम अफ़गानिस्तान वालों को गालियाँ देंगे, तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा बल्कि नुकसान होगा मेरे ख़्याल से।
अच्छा, अब ये एक लास्ट क्वेश्चन पूछते हैं फ़खर भाई। वैसे हम आपको बता दें कि भारत का जो बॉर्डर पाकिस्तान के साथ सिर्फ वही बॉर्डर ट्रबल्ड है, बाकी हमारा म्यांमार के साथ बॉर्डर लगता है, भूटान के साथ बॉर्डर लगता है, नेपाल के साथ बॉर्डर लगता है, सारे पीसफुल है।
अच्छा। बिल्कुल सही।
आप बड़ी आसानी से सीमलेसली सीमलेसली आ जा सकते हैं।
ज़बरदस्त। बहुत अच्छी बात। ज़बरदस्त।
तो I hope कि वन डे ऐसे
हमें दुःख है लेकिन हम उसमें कुछ कर डॉक्टर साहब नहीं कर सकते, हमें उसका भी दुःख है कि हम ये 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 भी नॉर्मल होना चाहिए था।
हाँ, होगा होगा। वक़्त वक़्त और समय सब चीज़ को नॉर्मल करता है।
<laughs> ज़रूर, ज़रूर, ज़रूर।
आपको वेट करना पड़ेगा थोड़ा-सा, क्योंकि दिमागों में जाले लगे हों तो उसको साफ करने के लिए थोड़ा समय लगता है ना, तो तो वो वो होगा because कि आप नेचर से नहीं लड़ सकते, आप इंसान से लड़ सकते हो, पर आप प्रकृति कहते हैं अब उसको उर्दू में या नेचर मतलब समझ रहे हैं ना आप, नेचर से नहीं, no one can fight the force of nature.
टाइम लगता है, बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
You can fight the force of human being but you can not fight the force of nature. एक भूकंप आता है, सिविलाइजेशन ऊपर से नीचे हो जाती है।
एग्री, बिल्कुल।
तो खैर, तो इट्स इट्स अ टाइम कि धीरे धीरे उनको रिकॉग्नाइज करना पड़ेगा। चल लास्ट क्वेश्चन ये बताइए फखर भाई कि पाकिस्तान की जनता में जो रिफ्यूजीज हैं या बनते हैं पैलेस्टाइन के लिए, उसके लिए तो उनको बहुत दर्द है, ठीक है ना, they have their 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 heart bleeds.
जी।
लेकिन वही चीज नहीं दिखती है जब वो अफगानिस्तान के रिफ्यूजी हैं, अगर वो उनको कह रहे हैं नहीं इनको तो निकालना चाहिए, ये बेकार लोग हैं।
हुँ।
और ये भी देखा गया कि यही पाकिस्तान जो है वो ब्लैक सितंबर में जाके फिर जॉर्डन के राजा के कहने पे वो पैलेस्टीनियंस को दबाते भी हैं, और शायद यही वजह है कि इजिप्ट अपना बॉर्डर नहीं खोलना चाहता, जो भी रीजन हो। तो आपके यहाँ पे इजिप्ट के प्रति भी लोगों में गुस्सा पाया जा रहा है, लेकिन जॉर्डन का एक एक्सपीरियंस है जिसमें आप खुद गए थे, यानी पाकिस्तान की सेना खुद गई थी और उन्होंने जो फतह ब्रिगेड था या जो भी ये पैलेस्टीनियंस थे इनको उनको दबाया था।
बिल्कुल। हुँ। बिल्कुल। बिल्कुल।
तो ये ये क्यों ऐसी एक वो पाई जाती है कि जो पैलेस्टाइन में हो रहा है वहां के रिफ्यूजी हैं वो तो बहुत अच्छा, लेकिन हमारे यहाँ कोई रिफ्यूजी आ जाए तो उसको निकालो और वो तो गद्दार है या उसको हमने पाला पोसा है और वो गद्दारी कर रहा है, ये ये ऐसा क्यों है? दो तरह की भावना।
देखिए अ, अगर हम ग़ज़ा की बात करें तो उनको पता है कि हमारा कोई उनके साथ बॉर्डर तो लगता नहीं कि ग़ज़ा के लोग यहाँ पे घुस जाएँगे। उन्होंने तो या जॉर्डन में मेरे ख़्याल बॉर्डर उनका लगता है या फिर इजिप्ट के साथ लगता है, जिनके साथ लगता है तो वो तो वहीं पे जा सकते हैं।
जी। जी जी फ़खर भाई बोलें।
तो एक पॉइंट तो ये है, सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट ये है कि अगर हमारा उनके साथ बॉर्डर लगता होता तो फिर शायद उसके लिए भी हमारी मतलब जो अ, सिम्पैथीज़ है शायद कुछ और तरह की होती। क्योंकि अ, और अफ़गानिस्तान का बॉर्डर हमारे साथ बिल्कुल दीवार लगी हुई है। वो यहाँ से बाजौर से शुरू होता है और वो जाके अ, जिसे कहते हैं चमन और उससे भी आगे तक 1700-1800 किलोमीटर का बॉर्डर हम शेयर करते हैं अफ़गानिस्तान के साथ। तो उनको तो पता है कि यार ये तो आते जाते हैं और ये यहाँ पे मौजूद है। तो जो लोग मौजूद है वो कहते हैं कि यार इनको तो निकाल दो। और जो वहाँ पे ये इनको इनको बड़े क्लियर क्लियर है इनका माइंड कि यार यहाँ पे ग़ज़ा का आदमी यहाँ पाकिस्तान तो नहीं आ सकता ना, कितने लोग आ जाएँगे? 5, 10, 100, 50 इससे ज़्यादा लोग वहाँ से यहाँ नहीं आ सकते। लेकिन अगर अफ़गानिस्तान की बात की जाए तो अफ़गानिस्तान मैंने आपको कहा कि 55 से 60-70 हज़ार लोग डेली बेसिस पे बॉर्डर क्रॉस कर रहे होते हैं, आना और जाना लगा होता है। तो एक पॉइंट तो ये है। आपने कहा कि जी अ अ, जो ब्लैक सितंबर की आपने बात की जनरल ज़िया-उल हक की, उस वक़्त वो ब्रिगेडियर थे।
और उन्होंने जो कुछ किया, तो मेरे ख़्याल में वो तारीख़ का हिस्सा है, उसको ना मैं डिनाई कर सकता हूँ और अब तो जनरल ज़िया नहीं है, लेकिन उनके बाकी अ, जो लोग हैं ना वो उसको वो डिनाई कर सकते हैं कि कहते हैं कि इतने सारे फ़लस्तीनी अ, शायद इज़राइल ने नहीं मारे होंगे, जितने कि उस वक़्त जॉर्डन के कहने पे उन्होंने मारे थे अनफॉर्चुनेटली। हालाँकि क्या ज़रूरत थी इस तरह की चीज़ों में पंगे लेने की? मैं इसको पंगा इसलिए कहता हूँ, मैं कहता हूँ ना कि अफ़गानिस्तान से हमें निकलना है, अफ़गानिस्तान से हमें टोटली निकलना है। टोटली निकलने का मतलब ये कि हमें वहाँ पे कुछ इंटरफेरेंस नहीं करनी। वो जाने उनका काम जाने, अच्छा करे बुरा करे। सेम लाइक that फ़लस्तीन के लोग हैं भाई या जॉर्डन के साथ हैं, जॉर्डन जाने और फ़लस्तीन जाने। मैं कौन होता हूँ कि यहाँ से मतलब जिसे कहते हैं कि तीसरी दुनिया से जाकर और वहाँ पे उनके लिए अ अ, किराए का सिपाही बन रहा हूँ, उनके लिए लड़ रहा हूँ। ये चीज़ें हमें देखनी पड़ेगी और इसने नुकसान हमें अ, डॉक्टर साहब दिया हुआ है। हमें इस चीज़ ने कभी फ़ायदा नहीं दिया। हाँ, एक चीज़ है, कुछ लोगों को शायद फ़ायदा हुआ होगा और जो कुछ को फ़ायदा होता है वो कहते हैं सबको कुर्बान कर दो। फिर वो अपनी जो इंटरेस्ट होते हैं वो अगर अ, मासेस के इंटरेस्ट होते हैं तो उस मासेस के इंटरेस्ट को वो कहते हैं यार वायलेट कर लो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये है ही हमारे लिए सारा कुछ। तो हम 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 अपने आप को प्रोटेक्ट करना है। अनफॉर्चुनेटली ये सबसे बड़ी चीज़ है और जहाँ तक आपने बात की कि अफ़गान रिफ्यूजीज़ की, मैंने आपको बताया कि अफ़गानियों के साथ एक जो पाकिस्तानियों का अ, सबकी बात मैं नहीं करता, लेकिन कुछ लोगों के अच्छे ताल्लुकात भी हैं, बहुत सारे लोगों के कारोबार श यहाँ पे एक साथ कारोबार करते हैं, बहुत कुछ करते हैं। ऐसा नहीं है कि कोई हर किसी का मतलब एक दूसरे का गिरेबान पकड़ा हुआ है। यहाँ पे इस्लामाबाद में आपको मैं जो अ, सरकार की यूनिवर्सिटीज़ है, आप हैरान हो जाएँगे कि इतने सारे अफ़गानी स्टूडेंट्स वहाँ पे लड़के-लड़कियाँ पढ़ रही हैं। कुछ को तो मैं पर्सनली जानता हूँ और जब अफ़गान तालिबान आए थे उनके वीज़े वीज़ाज़ नहीं लग रहे थे तो 3-4 लोगों को मैंने वहाँ एम्बेसीज़ को काबुल में कहा और उनको फिर साल-साल के वीज़ाज़ लगे। तो ऐसा नहीं है कि किसी सब के सब एक दूसरे के जैसे वो पड़े हुए। कुछ लोग हैं जो इस नफ़रत की आग को मज़ीद भड़काते हैं और उसमें मैंने आपको बताया कि उसमें उस मुख्तलिफ किस्म की पॉलिसीज़ होती है और मैंने कहा कि कुछ लोगों का फ़ायदा होता है उसके अंदर। पहले उनका साथ देने में फ़ायदा था तो साथ दे रहे थे, फिर अब उनको भगाने में फ़ायदा है तो भगाने का काम करें। मुसीबत यह है कि एक प्रॉपर पॉलिसी अगर हमारी होती, जिस तरह मैंने कहा ना कि रिफ्यूजीज ईरान में भी गए थे 79 में, ऐसा तो नहीं कि ईरान में लोग नहीं गए थे या बाकी सेंट्रल एशियन कंट्रीज में नहीं गए, लेकिन उन्होंने एक क्लियर कट सिस्टम बनाया हुआ था। वो अमेरिका का साथ तो दे नहीं रहे थे उस वक्त, ना आज दिया ना उस वक्त दे रहे थे। उन्होंने अपना कहा ठीक है चाहिए इधर रहना है। हमने कहा नहीं भाई, हमने तो ये तो हमारे इनके साथ हम ऐसी ऐसी मिसालें देते थे। I am sorry to से, मैं नहीं कहना चाहता यहाँ पे, वो पता नहीं हुज़ूर पाक के ज़माने की ऐसी ऐसी एग्जांपल दे रहे थे कि मदीना से मक्का गए थे और मक्का से मदीना जब आए थे वो माइग्रेट होके तो ये ये चीज़ें हुई थी और ये मुसलमान, यानी इस तरह की एग्जांपल बिलीव मी कि जिसका कोई ताल्लुक नहीं होता था, वो सिर्फ अपना एक ज़ाती फ़ायदे के लिए जो कुछ कर रहे थे उसमें रिलीजन को घसीट रहे थे। और कहा यह जाता है कि 1979 से पहले हमारे यहाँ ये नफरत की बीच जो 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 सोसाइटी के अंदर जो एक्सट्रीम है, एक्सट्रीमिज्म है, इस तरह की नहीं थी। इससे पहले एक नॉर्मल लोग रहा करते थे। कराची के बीचेस पे लोग जाके मतलब जिसे कहते हैं कि अब भी आप पिक्चर गूगल कर लें तो आपको मिल जाएंगे, आपको यकीन नहीं आएगा कि कराची की पिक्चर्स हैं। लेकिन अब वहां पे लोग जाके मतलब अपने आप को जिसे कहते हैं बुरकों में और पता नहीं कहाँ कहाँ, जिनका कुछ लोगों का शायद न भी चाहता होगा पहनना, जो पहनना अपनी मर्जी से चाहते हैं। लेकिन ये चीजें क्यों हुई? क्योंकि हमारी सोसाइटी को जबरदस्ती, जो आप कह रहे हैं ना कि अगेंस्ट द नेचर डाला गया, तो उनको घुसेड़ा गया उस चीज के अंदर, घसीटा गया उस चीज के अंदर, बाय नेचर, बाय बाय जिसे कहते हैं बाय माइंड। वो ऐसा नहीं था कि यार वो ऐसा करना चाहता है। अफगानिस्तान की उस मॉडर्निज्म को तबाह बर्बाद करके उनको पीछे धकेला गया। पाकिस्तान के साथ ये किया गया कि वो एक्सट्रीमिज्म जो है वो पाकिस्तान के अंदर फिर ट्रांसफर की गई। फिर यहाँ पे इस्लाम और पता नहीं किस किस की जो है मुख्तलिफ किस्म के चूरन बेचे गए। वो चीजें आज तक हमें नुकसान दे रही। आज तक वो एक्सट्रीमिज्म, वो टेररिज्म, हम उसके जो फसलें हैं वो हम काटते हैं, वो दोबारा उगती हैं। वो क्रॉप जो है हम कट करते हैं, वो दोबारा वो क्रॉप जो है वो दोबारा उगना शुरू हो जाती है। क्यों है? क्योंकि वो इतने साल उसको आबियारी की गई, उसको तैयार किया गया, तो इतने आसानी से वो चीजें खत्म नहीं होंगी। इसी तरीके से ये नफरतें या ये बाकी चीजें जो हैं ये भी इतनी आसानी से खत्म नहीं होंगी। लेकिन अफगान हुकूमत, तालिबान ने कहा था कि हम तो अशरफ गनी साहब तो एक इलीगल प्रेसिडेंट कहते थे उनको, उनसे जिसे कहते हैं कि उसको छीना गया, उनसे हुकूमत छीनी गई। तो जब उनसे छीन ली तो अब अपने लोगों को भी अपने पास उनको रखना चाहिए। मेरे ख्याल में उनको ये बात जहन में रखनी चाहिए कि हाँ यार, हमने तो ये मुल्क हम 20 साल 30 साल हम लड़े इसके लिए, अमेरिका के अमेरिका के खिलाफ किस लिए लड़ रहे थे? इसीलिए लड़ रहे थे ना कि हमने उनको भेजना है और हमने इस अपनी हुकूमत चलानी, अपना मुल्क चलाना है। तो जब आप अब मुल्क चला रहे हैं तो सर मुल्क में आपके लोग रहते हैं। मुल्क ऐसा तो नहीं होता कि आपकी मतलब पैंतीस लोगों की कैबिनेट होगी और आप कहें ये हमारा मुल्क है। ऐसा तो कोई मतलब कोई कंट्री नहीं होता। आप आपकी तीन साढ़े तीन करोड़ की पॉपुलेशन, आप अपने लोगों को कहें कि भाई आके हम आपको आबाद करेंगे। पाकिस्तान के साथ भी बात करें, ईरान के साथ भी बात करें, आना जाना तो है आपका। आपके अमीर खान मुत्तकी तीन दफा आ चुके हैं जब से वो मिनिस्टर बने फॉरेन अफेयर्स के, तो आज भी आ सकते हैं, कोई उनके ऊपर पाबंदी तो है नहीं यहाँ पे कि वो नहीं आ सकते। वो तेहरान पहले भी गए थे, अब भी जा सकते हैं। तो बात सारी ये है कि सर बैठना पड़ेगा इस चीजों के ऊपर, अदरवाइज कोई नहीं है। बाकी रही गजा की बात या फलस्तीन की बात, तो आज भी संडे को भी एक बहुत बड़ा प्रोटेस्ट इस्लामाबाद में एक तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने किया। लास्ट संडे को जमात इस्लामी जो है सिराजुल हक साहब और उनके लोगों ने एक प्रोटेस्ट किया। वो दुनिया भर में वो चीजें हो रही है, लोग अपनी सिंपैथी शो कर रहे हैं। कुछ लोग हमारे और तरह के मतलब सोचते हैं, अपने-अपने माइंड्स के साथ सोचते हैं और उस हिसाब से फिर चल रहे होते हैं। लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि जो लोग उनको हेल्प कर सकते हैं, जो उनके साथ बॉर्डर शेयर करते हैं, वो तो मतलब उन्होंने तो कान, आँखें सब कुछ बंद किया हुआ है। वो तो पता नहीं, मुझे नहीं समझ आती कि वो अ, इज़राइल को ये तक नहीं कहते या ये बात नहीं करते कि यार सेटल डाउन कर लेते हैं चीज़ें, इस मसले को हल कर लेते हैं। उनके साथ जंग है तो उनके बस का रोग नहीं है कि वो जंग लड़ सके उनके साथ, लेकिन एटलीस्ट ये तो कर सकते हैं कि भाई बैठ जाते हैं, ये मसला वंस फॉर ऑल खत्म कर देते हैं, जो लो जगह उनको मतलब बनती है वो उनको दे देते हैं, जो आपका मुल्क है आप रहें बस अपना कंट्री को रखें और आपके पास पावर और सारा कुछ है, आप उसको। लेकिन ये कौन सा 58 कंट्रीज में से मुस्लिम कंट्रीज की मैं बात करूं, किसने ये बात की आज तक? सब कह रहे हैं भाई हमें बड़ा अफसोस है, हमें बड़ा अफसोस है, ये बच्चे मर गए, खवातीन मर गई, ये फलां हो गया, ये हर कोई यही बात कर रहा है। तो खाली इन बातों से तो मसाइल हल नहीं होते। मैं कहता हूँ हमसे अच्छा अमेरिका को लोग गालियां देते हैं, लेकिन एंटोनी ब्लिंकन बार बार ये तो कह रहे हैं कि यार सीज फायर करो, सीज फायर करो, जैसे तैसे भी कहता है एंटोनी ब्लिंकन, वो नेतन्याहू मानते हैं या नहीं मानते, लेकिन वो बार बार जो बाइडन उसको भेजते हैं और उसको कहते हैं कि यार आप ये करें, यूके उसको कह रहे हैं कि यार आप थोड़ा सा मतलब कूल डाउन हो जाए हो जाए। तो हमारे तो बाकी लोग खामखा के वो जिसे कहते हैं कि प्रोटेस्ट, और कभी कहते हैं कि हमने बाइकॉट्स करने हैं उनके <laughs> प्रोडक्ट्स के, उनके ये के, हालांकि मुझे नहीं लगता कि उनको कोई इस चीज से इसराइल को या अमेरिका को इस चीज से कोई बहुत बड़ा फर्क पड़ता हो। हाँ, फर्क तब पड़ता कि अगर 58 कंट्रीज बैठती और एक मतलब जिसे कहता है ना कि एक लाउड एंड क्लियर मैसेज जाता, तो शायद फिर मैं कह सकता हूं कि हाँ, वो कहते हैं कि हाँ जंग नहीं करते लेकिन बातचीत करते हैं, डायलॉग्स करते हैं, इस मसले को हल करते हैं। तो हम हमने बस कंडेमनेशन पे और प्रोटेस्ट पे जोर दिया होता है, इसके अलावा हम कुछ नहीं करते।
Thank you Fakhar भाई, बड़ा अच्छा लगा आपसे बात करके और और आपसे मजीद, ये वर्ड मुझे बड़ा अच्छा लगता है उर्दू का, मजीद बातचीत होती रहेगी और हिंद भारत के और हिंदुस्तान के सभी लोगों की तरफ से मैं आपको कहना चाहूंगा ज़ालाता सारा मीना काबूम और दा खुदाए पामन।
Thank you. <laughs> <laughs> जबरदस्त ज़बरदस्त, थैंक यू वेरी मच. और डॉक्टर साहब पश्तो के वर्ड यानी बोल लेते हैं, बहुत अच्छी बात है। और लैंग्वेजेस अगर पश्तो वैसे लोग कहते हैं हमारे कि बड़ी मुश्किल लैंग्वेज है, लेकिन लोग सीख जाते हैं। पेशावर कौंसलेट में मैंने बहुत सारे अमेरिकन देखे हैं जो ऐसी पश्तो बोलते हैं कि हम भी परेशान हो जाते हैं कि यार इनको इतनी ऐसी पश्तो आती है। बहुत अच्छी पश्तो बोलते हैं, नो डाउट अबाउट that. लेकिन खैर एनीवे एक है लैंग्वेज।
देखिए लैंग्वेज कभी डिफिकल्ट नहीं होती, उसको लोग डिफिकल्ट बना देते हैं। लैंग्वेज तो जोड़ने का नाम है, जब लैंग्वेज तोड़ने के लिए यूज की जाए तो डिफिकल्ट हो जाती है, वरना तो हर भाषा बहुत प्यारी है, भाषा बहुत इम्पोर्टेंट, क्योंकि सब मानवों की ही है।
<laughs> बेशक। बिल्कुल सर।
So every language is a is a is a is a beautiful language for me at least. मेरे लिए language is a part of communication. So once again Fakhar भाई, दा खुदाए पामन, माशा दे शाह, माशा दे गुनलुना।
बिल्कुल ठीक। <laughs> Thank you अमान। <laughs> ډېره مننه, ډېره مننه, <laughs> ډېره मेहरबानी, thank you very much, तासु هم ډېره मेहरबानी एंड हमारे देखने वालों को thank you very much, take care, bye bye.
तो आपसे बातचीत होती रहेगी फिर। Okay, bye bye, thank you. Thank you.